हे गाईज, विलकम बैक टो आर चानल सान आटो आज हम बात करने वारे हैं बजाज की कुछ अपकमिंग बाइकों के बारे में दोस्तो, बजाज जो है काफी टाइम से अपने बाइकों में कोई भी अपडेट नहीं किया है इसलिए दोस्तो, अभी ये कन्फर्म हो चुका है कि बजाज आने वाले कुछ महिनों के अंदर अपने कई सारे मोडेल्स को अपडेट करने वाली है और कई सारे न्यू मोडेल्स को भी मार्केट में लाँच करने वाली है सो दोस्तो अगर आप भी आने वाले टाइम में कोई न्यू बाइक लेने की सोच रहे हैं स्पेशली बजाज की कोई बाइक तो इस वीडियो को अंतक जरूर देखिए यह आपके लिए बहुत इंफॉर्मेटिव होने वाली है हमारे लिस्ट की फर्स्ट बाइक है बजाज पल्सर 250 जो की एक सेमी फ्यूर्ट स्पोर्स बाइक है दोस्तों कुछ दिन पहले ही इस बाइक के जो है ओफिस्यल टीजर वीडियो लॉंच हो चुकी है और इसका लॉंचिंग डेट भी कंफर्म हो चुका है चलिए देख लेते ह आपको इस बाइक में क्या-क्या न्यूब फीचेस मिलने वाले हैं बजाज पल्सर 250 पे बेस्ट होने के बावजुद भी इसमें आपको हाफ फेयरिंग, फेयरिंग मांटेर रेर व्यू मिलने वाले हैं जो बाइक के लुक को बहुत ही ज्यादा सार्प और बल्की बनाती है इसी के साथ ही आपको इसमें 6-speed transmission, LED लाइटिंग सेट आप, फ्रॉंट एंड रेर में सिंगल डिस ब्रेक, अलोव हुिल्स विद ट्यूबलस टायर और डुल चैनल एब्यों सॉफर किये जाने वाले हैं बाइक का मीटर कंसोल अनलोग प्लस डिजिटल में होने वाला है, जिसमें आपको टाको मीटर स्रिप अनलोग में और बाकी सबी चीज़े डिजिटल ओए में शो हो जाएंगी बाइक के इंजिन आस्पेक्स की बात करें तो इसमें आपको और न्यूब 249 सीसी का ओइल कूल सिंगल सिलिंडर फ्यूल इंजिक्ट बेसिक्स कॉंपक्ट इंजिन मिलने वाला है फाइनली बाइक के प्राइस की बात करें तो दोस्तो ए बाइक आपको 1.35 लाग एक शोरूम प्राइस टैक के साथ एवेलेविल हो जाएगी और इसका लाँचिंग डेट तो कंफर्म हो ही चुका है ए बाइक आपको 28 ओक्तुबर को इंडियन मार्केट में लाँच होती होई देखने को मिल जाएगी हमारे लिस्ट की दोस्ते बाइक है बजाज की NS250 ए एक नेकेट स्पोर्ट सेग्मेंट की बाइक है इसका भी लाँच इंडियेट कंफर्म हो चुका है ए बाइक भी आपको पलसर 250F के साथ ही लाँच होती होई देखने को मिल जाएगी चाट करते हैं बाइक के डिजाइन से तो दोस्तों NS250 के फ्रन्ट लुक को जो है फुली चेंज कर दिया गया है इसमें आपको सिंगल प्रोजेक्टर हेडलाइट, LED DRLS, नियूली डिजाइन फेरिंग और न्यू टेल लाइट मिलने वाले है बाइक में पावर जनाइट करन के लिए फ्रन्ट में टेलिस्कोपिक फ्रन्ट फर्क उइट एंटि फ्रिक्शन बूस्ट और रेर में मोनो सॉक सस्पेंशन का यूज किया गया है इस बार बाइक में आपको सिक्सपीड ट्रैंसमिशन और स्लिपर क्लश मिलने वाला है साथ है इसमें आपको हालोजीन हेड लाइट, LED टेल लाइट, ट्यूबलेस टायर, विट अलाइफ और फ्रन्ट एंट रेर में सिंगल डिस ब्रेक मिलने वाले हैं डुएल चैनल ABS रहेगा आपके सेफटी के लिए और इसका मीटर कंसूल फूली रिजिटल में होने वाला है फाइनल य बाइक के प्राइस की बा प्राइकों के लिस्ट में वान अप दी मोस्ट पॉपिलर सीरीज है बजाज की अवेंजर सीरीज, अभी फिलाल इंडियन मार्केट में अवेंजर की बस दो ही मॉडल अवेलेवल है, 160 और 200 इसी पॉप्लारिटी को देखते हुए बजाज बहुत जल 400 CC की एक पाउरफुल के साथ एवेंजर को इंडियन मार्केट में लांच करने वाली है, जिसमें आपको बजाज जॉबिनोर का ही सेम, 373 CC का सिंगर सिलेंडर 4 वार्व लिकुट कूल बेसिक्स कॉंपक्ट एंजिन देखने को मिलने वाला है, जो 35 बेस्पी के आसपास मैक्सिमम पावर और 34 एनि और इसका मीटर कंसुल फुली डिजिटल में होने वाला है, जिसमें आपको सभी बेसिक चीज़ें सोग हो जाएंगी फाइनल ए बाइक के प्राइस की बात करें तो ए बाइक आपको 2 लैक एक सोरूम प्राइस राक के साथ एविलेबिल हो जाएगी और इस बाइक के लांचिंग डेट के बारे में अभी तक ऑफिशली कुछ भी कंस्परमेशन नहीं मिला है